जो मंशा है, इनका मंशा केवल प्रधानमंत्री का चार हजार चार हजार
बड़ा झटका तो यहाँ पर अखिलेश यादव को भी लग गया ना। Vinay Singh Binnu जी, आपका भी स्वागत है। Rajbhar चले गए, मना नहीं पाए उन्हें।
देखिए प्रधानमंत्री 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 प्रचार प्रधानमंत्री प्रचार में छह हजार चार सौ इक्यानवे करोड़ रुपया।
आ रही हूँ ज्योति कुमार सिंह जी, आ रही हूँ। Vinay Singh Binnu जी भी जुड़ गए, एक बार मैं उनसे भी बात कर लूं, समय थोड़ा कम है। आ रही हूं मैं आपके पास। Vinay Singh Binnu,
इतना कैसे चलेगा काम बताइए।
विनय सिंह जी आपसे आप तक आवाज पहुंच रही है? Vinay Singh Binnu जी, आज तो बड़ा झटका लग गया, ओपी राजभर चले गए nda में शामिल होने, मना नहीं पाए उन्हें आप।
देखिए, ओपी राजभर इससे पहले भी बहुत सारी पार्टियों में घूमते रहे। Rajbhar का कोई एक ऐसा विजन नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है, न उनकी कोई विचारधारा है। कहने के लिए उन्होंने हमेशा से कहते रहे कि पिछड़े, दलित और अल्पसंख्यक, वंचित, शोषित समाज के लिए हम लड़ाई लड़ रहे हैं। लेकिन क्या आपको लगता है, जाति जनगणना की बात करते रहे, क्या लगता है कि भारतीय जनता पार्टी में जाने के बाद क्या जाति जनगणना की ये लड़ाई लड़ पाएंगे, या अपने परिवार को सेट करने के लिए हमेशा से परेशान रहे? समाज को कभी भी ये समाज की लड़ाई इन्होंने लड़ी नहीं, अपने परिवार की लड़ाई लड़ते रहे। और रही बात घोसी की, दारा सिंह चौहान जी की, तो घोसी की सीट हमेशा से समाजवादी पार्टी की रही है। समाजवादी पार्टी मधुबन से भी चुनाव जीती है, घोसी से भी सुधाकर सिंह वहाँ के विधायक रहे, उन्होंने चुनाव जीता है। वो हमेशा से समाजवादी पार्टी की सीट रही है। दारा सिंह चौहान को जब मधुबन से लोगों ने नकार दिया तो भाग करके घोसी आए थे। ऐसे लोगों का जनता के बीच में कोई जनाधार नहीं है। समाजवादी पार्टी के नाम पर वह चुनाव जीत गए थे और अब की बार देखिएगा कि कैसे ये लोग चुनाव हारेंगे।
लेकिन फिर अखिलेश यादव का जो अस्सी हराव का सपना है वो पूरा कैसे होगा Vinay Singh Binnu जी?
इनका
जयंत पाटिल अपना रुख अभी साफ कर नहीं रहे हैं।
माननीय जी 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 नहीं, रुख साफ है, क्लियर है। समाजवादी पार्टी जो है दलित, अल्पसंख्यक और पिछड़े, वंचित, शोषित समाज में जितने लोग, उनकी लड़ाई आज उत्तर प्रदेश के अंदर लड़ रही है और उनकी लड़ती रहेगी।
हम्म
और समाजवादी पार्टी मजबूती के साथ चुनाव लड़ने जा रही है और देखिएगा समाजवादी पार्टी आने वाले समय में और धीरे धीरे मजबूत होगी। और ये कोई जाना आना लगा रहता, अभी तो शुरू कहाँ हुआ है। हो सकता है Rajbhar जी के पास अकेले के सिवा कोई बचे ही ना। अभी देखते रहिए क्या क्या होता है।
हम्म तो आपको क्या लग रहा है कि अब कौन पार्टियां आपके साथ हैं यूपी में? मायावती अभी अपना वो स्टैंड क्लियर कर नहीं रही हैं, जयंत पाटिल आप कह रहे हैं शामिल होने जा रहे हैं वो अठारह तारीख को बैठक में।
देखिए देखिए अभी तो फिलहाल जयंत जी हम लोग के साथ है। और रही बात उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में जिस तरह से हम लड़ाई लड़ रहे हैं और हम लड़ते रहेंगे। समाजवादी पार्टी अपने आप में खुद सक्षम है। बात ऐसे ये गठबंधन की नहीं है। गठबंधन में ऐसे पार्टियों की आवश्यकता होती है कि जिनका अपना जनाधार हो, जिनका अपना विचारधारा हो। समाजवादी पार्टी ऐसे लोगों को साथ लेकर के लड़ने की लड़ना चाहती है, लेकिन इस तरह के लोग जो आते हैं और जाते हैं, इनका न समाज में न क्षेत्र में इनका कोई जनाधार नहीं है। आने वाले समय में देखिएगा इनकी समाप्ति हो जाएगी, क्योंकि समाजवादी पार्टी का ही
पूजा जी दस सेकंड मुझे दीजिएगा प्लीज,
ठीक है, ठीक है, शिवम त्यागी रिस्पॉन्ड कीजिए।
समर्थन लेकर के इन्होंने अपने सीटों की संख्या बढ़ाई थी।
Thank you. मैं मानता हूं मैं मानता हूं कि जब कोई छोड़कर जाता है तो दुख होता है, लेकिन इतनी जल्दी भी किसी को इस तरीके से गरियाना उचित नहीं है। कल तक आप ही के साथ थे, अब चले गए तो आज ही कहना शुरू कर दिया, ना वो समाज के नेता हैं, ना वो जाति के नेता हैं, ना वो सीट के नेता हैं।
अरे तो त्यागी जी आप ही बता दीजिए, इससे पहले आपने क्या किया था?
अभी Dara Singh चौहान छोड़कर आपको आए हैं, अभी तो जयंत जी तो अभी आए भी नहीं है, आने से पहले ही आपने उनका बुराई करना शुरू कर दिया।
भारतीय जनता पार्टी ने इससे पहले क्या कहा था?
कहते ये तो परिवार की पार्टी है।
तो शिवम त्यागी आपके
आपकी कौन सी
Rajbhar के बारे में क्या
साथ है जयंत पाटिल,
पार्टी है?
क्या कहा था माननीय yogi
आपकी
आपकी पार्टी भी तो
adityanath जी ने?
तरफ से भी न्योता भेजा गया क्या?
परिवार की पार्टी, अखिलेश जी के परिवार के अलावा और है कौन पार्टी में समाजवादी में?
है? तो भारतीय जनता पार्टी में परिवार के सिवा और है कौन?
नेता भी वही, मुख्यमंत्री भी वही, अध्यक्ष भी वही, सब कुछ तो परिवार ही है उनमें भी।
परिवारवाद का अगर असली चेहरा देखना तो भारतीय जनता पार्टी में
बिन्नू जी,
तो दूसरे अगर करें
देखिए।
बिन्नू जी आपको पूरा वक्त
अगर जिस
तो परिवार की पार्टी, आपकी
दिया, आपको पूरा वक्त दिया।
किसी का परिवार
शिवम त्यागी,
पार्टी परिवार की पार्टी नहीं है।
है तो बता दीजिए ऐसा कोई नेता जिसने अपने परिवार के लोगों को सेट न किया हो।
अरे भाई आप तो पूरा परिवारवाद का क्लासिक एग्जाम्पल है।
अगर जिसके परिवार है, अगर जिसके परिवार है भारतीय जनता पार्टी में तो बता दे कोई।
नहीं नहीं, क्लासिक एग्जाम्पल है आप परिवारवाद के भाई। तो दूसरों को कम से कम तो मत बोलो, जैसे दूसरों को बोलते हो एक बार अपनी पार्टी में भी देख लिया करो।
अरे पहले अपने अप, अपने तो झांक लीजिए।
परिवारवाद का क्लासिक एग्जाम्पल है आप।
माननीय हमारे यहाँ माननीय yogi adityanath जी महाराज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, तो कोई उन्होंने सड़क और गलियों से संघर्ष करके यह मुकाम नहीं हासिल किया है। कहीं न कहीं, कहीं बिल्कुल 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 वो भी सीट वो भी सीट आदरणीय पूजनीय महंत अवैद्यनाथ जी की थी, महंत अवैद्यनाथ जी की थी, वहीं से चुनाव लड़ करके उन्हीं के
अच्छा, और कैसे किया है? वो जीत कर नहीं आए, वो जीत कर नहीं आए। अरे कमाल बात है, राजा का बेटा ही राजा बनेगा, मुख्यमंत्री का बेटा ही मुख्यमंत्री बनेगा, अध्यक्ष का
ठीक है,
उत्तराधिकारी के रूप में हासिल किया।
बेटा ही अध्यक्ष बनेगा। इस बात पर चलने वाली पार्टी
परिवारवाद का असली रूप अगर
ठीक है, मैं अपने सहयोगियों का
एक देश के
देखना है तो भारतीय
रुख कर लेती हूँ।
संत को इस तरह से बता रही है, जो खुद जीत
जनता पार्टी में देखने को मिलेगा।
ठीक है, प्रशांत गुप्ता, किस तरह की तैयारियां फिलहाल यहां चलती दिख रही हैं अभी फिलहाल बेंगलुरु में?
कर आए हैं, जो जीत कर आए हैं, जो मोस्ट पॉपुलर चीफ मिनिस्टर है।
कल दो दिन सबकी नजर बेंगलुरु पर है, क्या तैयारियां चल रही है और कब से नेताओं के आने का सिलसिला शुरू हो जाएगा?
भाई आवाज तो आती ही नहीं।
पूजा देखिए, कल शाम को डिनर डिनर रखा गया है सोनिया गांधी जी की तरफ से और मैं आपको बता दूं कि कल से लीडरों का आना कल सुबह से शुरू हो जाएगा और कल शाम को सभी लोग एकत्रित होंगे और परसों करीब ग्यारह बजे से, यानी कि अठारह तारीख को ग्यारह बजे से बैठक शुरू होगी और इस बैठक में कई चीज़ों को लेकर बातचीत होगी, जैसे नए अलायंस जुड़ रहे हैं उनके साथ में भी बातचीत होगी। और दक्षिण भारत की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सिर्फ पेच तेलंगाना में फंसा हुआ है, जहाँ पर के सी आर ने अपना रास्ता अलग कर लिया। इसके अलावा दक्षिण भारत में केरल में कांग्रेस सत्ता में है, चाहे गठबंधन में है।
ठीक है,
उसके बाद अगर आप तमिलनाडु की बात करें तो वहाँ गठबंधन में सत्ता में है, कर्नाटक में सत्ता में है। तो ये जो चार बड़े राज्य हैं दक्षिण भारत के, वहाँ पर तीन पर कांग्रेस है।
हम्म
तो अब कांग्रेस जो दक्षिण भारत है वहाँ पर अपने आप को मजबूत स्थिति में लाना चाहती है। तो कल डिनर डिप्लोमेसी में कई चर्चाएं हो सकती हैं और इस बैठक में एक नए अलायंस का नाम निकल के सामने आ सकता है।
बिल्कुल और बिल्कुल और बहुत ही रणनीतिक तरीके से इस स्ट्रेटजी को तैयार किया गया है।
हालांकि।